मनरेगा योजना में काम करने वाले श्रमिक मजदूरी वृद्धि का इंतजार कर रहे थे, जिनको भारत सरकार ने बड़ी सौगात दी है। मनरेगा श्रमिकों की मजदूरी दरों में वृद्धि भारतीय राज्यों की भौगोलिक स्थिति और आर्थिक विषमताओं को ध्यान में रखते हुए किया गया है। मनरेगा योजना जो भारत सरकार की सबसे बड़ी रोजगार गारंटी योजना है, जिसने ग्रामीण क्षेत्रों में निरंतर सतत विकास किया है। ग्रामीण क्षेत्रों में काम करने वाले एक ही मात्रा श्रमिकों की अर्थव्यवस्था मनरेगा योजना पर निर्भर है, जिसको ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने मनरेगा योजना में काम करने वाले श्रमिकों की मजदूरी दरों में वृद्धि कर दी है। मनरेगा योजना से श्रमिकों के पलायन में काफी कमी आई है। कोविड जैसी महामारी में मनरेगा योजना ने रोजगार देकर ग्रामीणों की अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ किया। मनरेगा योजना श्रमिकों को रोजगार देती है, जिससे ग्राम पंचायतों में परिसंपत्तियां भी सर्जित होती है, जैसे तालाब, नाली, वृक्षारोपण, चकबंद, सोकपिट निर्माण, वर्मी कंपोस्ट, लघुबंध निर्माण, खेतों की मेडबंदी, नदियों का जीर्णोद्धार, नालों की सफाई। इन सभी कार्यों के क्रियान्वयन से मनरेगा योजना ग्रामीण क्षेत्रों के विकास में योगदान देती है, जिससे जल संचयन एवं संवर्धन, बाढ़ नियंत्रण, पर्यावरण संरक्षण में भी महत्वपूर्ण योगदान देती है। मनरेगा योजना भारत की इकलौती पारदर्शी योजना है। मनरेगा योजना के अंतर्गत कराए गए सभी कार्य एवं उन पर व्यय धनराशि मनरेगा योजना की अधिकृत वेबसाइट पर उपलब्ध रहती है, जिसको कोई भी कभी भी देख सकता है। भारत सरकार ने मनरेगा श्रमिकों की मजदूरी का भुगतान आधार कार्ड नंबर से जोड़ दिया है, जिससे श्रमिकों की मजदूरी का पैसा गलत जगह न चला जाए। भारत सरकार मनरेगा योजना एवं मनरेगा श्रमिकों की अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ बनाने के लिए प्रयासरत है। मनरेगा श्रमिकों में भारत सरकार को मजदूरी दरों में वृद्धि के लिए धन्यवाद ज्ञापित किया और मजदूरी दरों में वृद्धि के आदेश का स्वागत किया। मनरेगा योजना में काम करने वाले श्रमिक मजदूरी वृद्धि का इंतजार कर रहे थे, जिनको भारत सरकार ने बड़ी सौगात दी है। मनरेगा श्रमिकों की मजदूरी दरों में वृद्धि भारतीय राज्यों की भौगोलिक स्थिति और आर्थिक विषमताओं को ध्यान में रखते हुए किया गया है। मनरेगा योजना जो भारत सरकार की सबसे बड़ी रोजगार गारंटी योजना है, जिसने ग्रामीण क्षेत्रों में निरंतर सतत विकास किया है।